तो आज की स्टूडियो में आप लोगों का एक बार फिर से बहुत-बहुत स्वागत है और आज की स्टूडियो में हम लोग पता करने वाले हैं कि पीएफ बैलेंस को कैसे चेक कर सकते हैं तो आपको ज्यादा कुछ करना नहीं है गूगल पर जाके सिंपली सर्च करना है ईप पर उसमें आपको दीखे आपको कि यूजरनेंबना पड़ेंस यह आपका यूए नमबर होगा और उसके बाद यहाँ पर यह आउसका पासवरड डानना पड़ेगा तो जैसे यह दुन आप फिलप करनेगे, उसकाद आपको यहाँ पर जो कैप्चा दिया रहेगा, उसे फिलप करना रहेगा, यह कैप्चा के सेसिटीव रहेगा इसे, स्मॉल और कैप्टल इसमें देखके आपको फिलप करना रहेगा, अगर आप लोग भी एक साथ यूएन रजिस्टर करने के बाद, इस पोर्टल पे आ रहेए, पास्बुक को चेक करने के लिए, तो आपको यह बात याद रखना है, यूएन रजिस्टर होने के ठीक 6 गंडे पास्बुक को चेक कर सकते हैं, अगर आप यूएन अभी रजिस्टर किये हैं, तो आपको 6 गंडे वेट करने पड़ेंगे, उसके बाद आप अपना पास्बुक देख सकते हैं, तो मैं मुझे 6 गंडे हो चुके यूएन रजिस्टर करके, इसलिए मैं अब इस पास्बुक को चेक करने के लिए यहां पर आया हूं, मैंने यहां पर यहां पर मैं अपनी यूएन नमबर डाल दिया है, उसका पासबुक भी डाल दिया है, तो यहां पर मैं कैप्चा फिल अप कर लूँगा, तो मैंने कैप्चा फिल अप कर लिए है, मैं लॉग इन कर लूँगा, यहां पर आपको आपकी established ID name दिखीगी member ID name दिखीगी office name employer और employer share तो यहां पर आपको सब कुछ दिख जाएगा यहां पर एक जग़ाई employer का शेर दिखे और एक जग़ाई पैंशन contribution दिख जाएगी तो इस तरीके से आप अपना पीए balance चेक कर सकते हैं within a minutes में और इस प्रोसेस को लेकर आपके मन में अभी डाउट है आप comment box में comment कीजिए अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूले अपने इस फ्रेंड्स के साथ शेर जरूर कीजिए और ऐसी बहतरीन और इंफोर्मेटिव वीडियो को देखते रहने के लिए इस चैनल को अभी सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपके पास हमारी लेटेस्ट वीडियो के नोडिक्रिशन पहले पहुचे हैं तो दुबारा फिर इसी तरिके से किसी इंफोर्मेटिव वीडियो से में विलेंगे तब तक के लिए बाइबाएं